ओम सूर्याय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, रविवार के दिन अगर गणेश चतुर्थी पड़ती है तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। इस दिन सूर्यदेव की पूजा का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति प्रति रविवार की रविवार को भगवान सूर्यदेव की आराधना करते हैं, उनके प्रत्येक कार्य सिद्ध हो जाते, सरकारी नौकरी के योग बन जाते हैं, धन प्राप्ति के योग बन जाते हैं, व्यापार अच्छा चलता है वह कुंडली के सारे दोष दूर हो जाते हैं। सूर्यदेव को ग्रहण का राजा माना गया है और अगर आपकी कुंडली में सूर्यदेव की स्थिति बहुत मजबूत है तो दोस्तों आप हर प्रकार के कार्यों में दक्षता हासिल करेंगे। नौकरी में प्रमोशन मिलता है, व्यापार अच्छा चलता है, पिता पुत्र का संबंध अच्छा रहता है, वह शरीर भी निरोग रहता है। इस दिन आपको क्या करना चाहिए, जब आप सूर्यदेव को अर्घ दें, सुबह के समय ओम सूर्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, आदित्याय नमः आदि मंत्रों को बोलते हुए जब सूर्यदेव को अर्घ दें तो लोटे में आपको गंगा जल, गाय का दूध एक चम्मच, साथ ही उसमें थोड़ी सी शक्कर, ये चीजें आपको डालनी है और एक लाल पुष्प उसमें डाल दें और सूर्य देव को अर्घ दें। काफी जगह तो सूर्य षष्ठी और साथ ही रथ सप्तमी ऐसे बड़े बड़े पर्व आते हैं जिनमें सूर्यदेव की पूजा की जाती है। शास्त्रों में विधान है कि प्रतिदिन सूर्यदेव को अर्घ देना चाहिए। जो व्यक्ति इस प्रकार से पूजा करते हैं उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। और आपने देखा होगा कि जो व्यक्ति प्रतिदिन सूर्यदेव को अर्घ देते हैं तो उनको ज्यादातर सफलता ही मिलती है। तो सूर्यदेव को अर्घ देते समय आप उनके मंत्रों का उच्चारण करेंगे और ध्यान रखेंगे कि जल सीधा जमीन पर नहीं गिरना चाहिए। उसके बाद में आप गणेश जी की पूजा करेंगे। इस दिन गणेश जी की पूजा का विशेष महत्व है। इस दिन सूर्यदेव को मीठा अर्पण करेंगे, मीठे में कुछ भी अर्पण करें आप लोटे में जो डालेंगे। साथ ही इस दिन सूर्यदेव के नाम से दीपक भी जलाना चाहिए, भगवान शिव जी का अभिषेक करना चाहिए। इससे कुंडली के सारे दोष दूर हो जाते हैं। इस दिन जो व्यक्ति गणेश जी की आराधना करते हैं, गणेश जी को हरी दुर्वा, मीठा पान, मोदक अर्पण करते हैं, गणेश चतुर्थी की कथा का श्रवण करते हैं, उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी हो जाती है। तो सूर्यदेव की कृपा से हर कार्य सिद्ध हो जाते हैं। शाम के समय गणेश जी के सामने पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाना चाहिए। इससे धन प्राप्ति में आ रही सारी रुकावटें दूर हो जाती हैं, पुत्र प्राप्ति की मनोकामना पूरी होती है, संतान की मनोकामना पूरी होती है, सरकारी नौकरी के योग बन जाते हैं, वह घर में भी आपके गृहस्थ जीवन में भी खुशहाली बनी रहती है। तो आप नियम बना लीजिए कि प्रतिदिन सूर्यदेव को अर्घ आपको देना ही देना है। साथ ही ऐसे पर्व आ जाए जैसे चतुर्थी पड़ जाती है या और कोई पर्व पड़ जाता है तो उसका महत्व और ज्यादा बढ़ जाता है। तो भगवान गणेश जी की कृपा से और सूर्यदेव की कृपा से आपके सभी कार्य सिद्ध होंगे। आप ये उपाय जरूर करें और सूर्यदेव की आराधना के साथ साथ भगवान गणेश जी की पूजा करें। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में घंटी बटन दबा के ऑल को दबा दें। श्री गणेशाय नमः।